अगर आप ये कह रहे हैं कि कोई साक्ष्य नहीं, कोई तथ्य नहीं, फिर भी कोर्ट ने दे दिया, तो सीधे सीधे आप न्यायालय की समझदारी के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। अब आपने कहा ये तो डेढ़ साल पहले से पता था कि विजय नायर ने कहा था वो इन दोनों को रिपोर्ट करता था, अब क्या नया हो गया? नया ये हुआ है कि आज ये सूचना आई है कि अब Kejriwal जी ने कहा है, यानी जो कुछ विजय नायर ने कहा था अब Kejriwal जी के द्वारा वो प्रमाणित हो रहा है। आम आदमी पार्टी में तो ये समझना मुश्किल है कि इस दारू के घोटाले में किसने पी और किसने है पिलाई। यहां तो लगता सबने एक दूसरे को मिलके पिलाई है। और ये फ्री की दारू बोतल देने वालों ने, फ्री की राजनीति करने वालों ने जबरदस्त फ्री का माल काटा है अंदर बैठ के और सबको मिल बांट कर काम किया हुआ है।
ईडी ने जो कोर्ट में दायर किया और बहस के दौरान ईडी के वकीलों ने भी कहा, लेकिन फिर भी Kejriwal या उनके वकीलों ने कोई भी विरोध नहीं किया कि विजय नायर जो कैंप ऑफिस में काम करते थे, जो अरविंद Kejriwal के करीबी माने जाते थे, वो दरअसल उनको रिपोर्ट ही नहीं करते थे, वो रिपोर्ट करते थे आतिशी और सौरभ भारद्वाज को। क्या ये माना जाए और क्या ये अटकलें गलत होंगी कि कहीं ना कहीं तैयारी हो रही है आतिशी और सौरभ भारद्वाज को पीछे करके सुनीता Kejriwal को शायद राज्य का मुख्यमंत्री बनाने की?
देखिए, पहले तो एक बात बहुत स्पष्ट हो गई, जो आम आदमी पार्टी कहती थी कि उनका किसी प्रकार ये इको हो रहा है, जरा ठीक करवा दीजिएगा। वो ये कहते थे कि भ्रष्टाचार उन्होंने नहीं किया है, उनका कोई लेना देना नहीं है। तो Kejriwal जी का जवाब तो ये होना चाहिए था कि विजय नायर को मैं नहीं जानता, अथवा कम से कम ये कह सकते थे विजय नायर से मैं कभी नहीं मिला, अथवा ये कह सकते थे मेरी उनसे कोई बातचीत नहीं होती। वो तो और तगड़ी बात बोल दिए, वो तो कहे कि फला फला के माध्यम से बात होती थी। तो एक बात तो बहुत साफ हो गया कि इसमें कई प्रकार के लोग इन्वॉल्व थे। और एक बात और है, वो जिस दौर की बात कर रहे हैं उस दौर में आतिशी और सौरभ भारद्वाज मंत्री नहीं थे। जो सरकार से बाहर है वो किस प्रकार से बात कर रहे थे, ये बात बहुत साफ हो गई। और मजे की बात यह है कि ना Kejriwal जी की तरफ से, जो कल उनकी पत्नी ने पूरी तरीके से तथ्यात्मक की बजाय भावनात्मक प्रयास किया आम आदमी पार्टी ने, और जितने इंडी गठबंधन के लोग थे उन सब ने उनकी भी बात से बात लगातार और स्पष्ट होती जाती। तीसरी बात आप ये समझिए, कल जो इंडी गठबंधन वालों ने कहा था Kejriwal जी के समर्थन में, आज यह बात और भी साफ हो गई कि भाई अब तो न्यायालय को भी कोई ना कोई साक्ष्य दिखे ना, तभी उन्होंने पंद्रह दिन का समय दिया है।
रवि, Ravi Srivastava जी, Ravi Srivastava जी, सवाल ये है कि जिस दौर में जिस दौर में आतिशी और सौरभ मंत्री ही नहीं थे, उस दौर में विजय नायर उनको रिपोर्ट कर रहे थे, और अगर उनको रिपोर्ट कर रहे थे तो आज के जो साथी हैं अरविंद Kejriwal के, वो पाक साफ, अ, अरविंद Kejriwal पाक साफ है, लेकिन साथी सारे लिप्त हैं। क्या अरविंद Kejriwal का इस तरफ इशारा है? लोगों का एक ही सवाल है और जनता आज ये सवाल पूछ रही है कि मनीष सिसोदिया जेल में, संजय सिंह जेल में, सत्येंद्र जैन जेल में, आतिशी सौरभ भारद्वाज को भी भेजने की तैयारी अरविंद Kejriwal खुद कर रहे हैं ताकि उनका नाम साफ रहे और रास्ता खुल जाए सुनीता Kejriwal जी का।
देखिए, arvind kejriwal जो भी बोलते हैं या जो भी बयान देते हैं, ईडी को देते हैं या कोर्ट में देते हैं, वो BJP से पूछ के नहीं देते हैं और ना BJP को उनसे कुछ पूछने का इस बारे में हक है कि भाई उन्होंने इसका नाम क्यों लिया, उन्होंने उसका नाम क्यों नहीं लिया। ये कोई लॉजिक है क्या? अरे जो सच है वो उन्होंने सबके सामने बोला। और जहां तक सवाल आतिशी और सौरभ भारद्वाज का है, तो जो विजय नायर का स्टेटमेंट है उसके अंदर डेढ़ साल पहले लिखा हुआ है कि he was reporting to Atishi and Saurabh Bhardwaj. तो इसमें नया रिवोल्यूशन क्या हो गया? इसमें आज कौन सी नई ईडी ने जांच निकाल ली है? अरे पूरा का पूरा केस जिसमें ना कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, ना एक पैसे की मनी ट्रेल मिली है, और सिर्फ दो स्टेटमेंट पर एक शरद चंद्र रेड्डी का जिससे 60 करोड़ रुपए खा करके BJP ने उसको हेल्थ ग्राउंड पे बेल दे दी और उसको अप्रूवर बना दिया। वो सात बार बोला कि अरविंद Kejriwal से मिला ही नहीं, और जब अप्रूवर बन गया तो बोलता हाँ एक बार मिला हूं। ये स्टेटमेंट्स हैं, ये ये प्रूफ हैं, ये एविडेंसेस हैं क्या? ठीक है, आपकी बात इतनी मैं मान लेता हूं कि कोर्ट ने उनको आज पंद्रह दिन की रिमांड दी है। ठीक है, ये रिमांड का मतलब ये नहीं होता कि वो दोषी साबित हो गए हैं या उनके आरोप सिद्ध हो गए हैं। अरे भाई, उसमें तो केस में आज तक ईसीआईआर ही नहीं फाइल हुई, जो एफआईआर होती है ईडी की वो तक फाइल नहीं हुई है, कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं सामने आया, कोई इंक्वायरी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई, सिर्फ एक चीफ मिनिस्टर को उठा के अंदर कर दो। ये अनप्रेसिडेंटेड है बिल्कुल, इसका कोई मतलब नहीं है। ये मोदी जी की तानाशाही है कि जो इस्तेमाल करना है उनको, ईडी को, सीबीआई को, इनकम टैक्स को। अभी ईडी का काम कर लिया, अभी सीबीआई को पीछे खड़ा किया हुआ है, इनकम टैक्स को बाहर खड़ा है। अरे भाई सबको अंदर कर दो ना, पूरी आम आदमी पार्टी को, सारों को, आतिशी और सौरभ भारद्वाज को भी अंदर कर दो, और बुला लो कोई जो नेता दिखाई दे कि ये नेता आम आदमी पार्टी का है, उसे भी अंदर कर दो।
मैं यही तो सवाल पूछ रही हूं Ravi Srivastava जी, Ravi Srivastava जी, सवाल ही यही पूछ रही हूं कि कम से कम आतिशी और सौरभ भारद्वाज को तो बचा लेते, अरविंद Kejriwal जी ने तो उनको भी अंदर धकेल दिया।
आप क्या सवाल पूछ रही हैं आप? ये मीडिया थोड़ा ही बताएगा कि हम,
ये क्या कर रहे हैं अरविंद Kejriwal जी?
अरे भाई आप, आपसे, आपसे पूछ के,
आपसे पूछ के थोड़े ही काम करते हैं arvind kejriwal, जो सच है वो बोलते हैं।
ओ ओ, तो ये मतलब उनकी खुद की समझदारी है।
वो आपसे पूछने आएंगे कि हाँ मैं इसको बचाऊं और इसको फंसाऊं, ये आपसे सवाल पूछने आएंगे।
sudhanshu trivedi जी, sudhanshu trivedi जी, Ravi Srivastava जी ने तो अब एडमिट कर दिया है कि हमसे पूछकर तो नहीं कर रहे, लेकिन केजरीवाल जी ने खुद के मत से आतिशी और सौरभ भारद्वाज को, जैसे कहते हैं ना, बस के नीचे धकेल दिया।
उनको मालूम है कि पूरा का पूरा केस, पूरा का पूरा केस फर्जी है, जो सच है वो बोल रहे हैं।
देखिए, Ravi Srivastava जी ने कहा कि इतनी सी तो बात है बस कि आ, कोर्ट ने पंद्रह दिन की रिमांड दे दी है।
ये आपका नैरेटिव हो सकता है, ऐसा किया है, ये तो साबित होना पड़ेगा।
मान्यवर, इतनी सी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। कोर्ट के सामने कितने साक्ष्य होंगे, कितने तथ्य होंगे, ना मुझे पता ना आपको पता।
बड़ी बात नहीं है,
अगर आप ये कह रहे हैं कि कोई साक्ष्य नहीं, कोई तथ्य नहीं, फिर भी कोर्ट ने दे दिया, तो सीधे सीधे आप न्यायालय की आ, समझदारी के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। अब आपने कहा ये तो डेढ़ साल पहले से पता था कि विजय नायर ने कहा था वो इन दोनों को रिपोर्ट करता था, अब क्या नया हो गया? नया ये हुआ है कि आज यह सूचना आई है कि अब केजरीवाल जी ने कहा है, यानी जो कुछ विजय नायर ने कहा था अब केजरीवाल जी के द्वारा वो प्रमाणित हो रहा है, और अभी तक केजरीवाल जी की तरफ से इसका कोई खंडन नहीं आया है। इसका मतलब जो बात ईडी कह रही थी वो सच सही होती हुई प्रतीत हो रही है। अब तीसरी बात कहता हूं, अगर इसमें आतिशी और सौरभ भारद्वाज का नाम आता है तो नाविका जी, इससे तो लगता है कि आम आदमी पार्टी में तो ये समझना मुश्किल है कि इस दारू के घोटाले में किसने पी और किसने है पिलाई। यहां तो लगता सबने एक दूसरे को मिलके पिलाई है, और ये फ्री की दारू बोतल देने वालों ने, फ्री की राजनीति करने वालों ने जबरदस्त फ्री का माल काटा है अंदर बैठ के और सबको मिल बांट कर काम किया हुआ है। या फिर दूसरा इसका निष्कर्ष हो सकता है, किसी रामलीला मैदान में बारह तेरह साल पहले इनके गुरु अन्ना हजारे थे, और मुझे ये जानकारी और सब लोग ही चाहे रवि जी बोले या ना बोले, अन्ना हजारे का विचार ये था कि इंडिया अगेंस्ट करप्शन को एक सिविल सोसाइटी मूवमेंट की तरह चलाना है, राजनीति में नहीं आना, ताकि कोई भी सरकार रहे, दबाव रहे। परंतु जिसे हिंदी में कहावत होती है ना, गुरु गुड़े रहे चेला शक्कर हुई गए, तो गुरु को गुड़ रखते हुए ये आके राजनीति में आके मुख्यमंत्री भी बन गए, और फिर देखिए कैसा गुरु बदला है। अब कल की रैली में गुरु लालू प्रसाद यादव जी थे, अब हो सकता है लालू प्रसाद यादव जी से भी एक कदम आगे निकल जाए।
sudhanshu trivedi जी बहुत लंबा बयान हो गया, थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको थोड़ा हल्का कर दूं आपका बयान में।
लालू प्रसाद यादव जी ने कम से कम जेल जाने से पहले कुर्सी छोड़ दी थी। हो सकता है ये पहले तो ये अड़तालीस घंटे जेल में रहने का रिकॉर्ड इनका है जयललिता जी का, जिन्होंने इस्तीफा दिया था।
मैं सारी, मैं सारे, सारे रामलीला मैदान के और सारे, मीटिंग्स के अंदर रहा हुआ हूं, सुन लीजिए आप।
हो सकता है वो पूरा करने के बाद लालू यादव जी के नक्शे कदम पे चलने की संभावना हो सकती है, ताकि वो धीरे धीरे ये देख लें।
नाविका, ये तो डिबेट करने का तरीका नहीं है ना, एक तरफा बात करने का।
क्योंकि ये मुझे साफ समझ में आ रहा है।
ये आप एक तरफा बयानबाजी थोड़ी करेंगे यहां पे।
एक लाइन और कह दूं, ये आम आदमी पार्टी तो वो पार्टी है रवि जी, याद करिए, इसके संविधान में लिखा था कि इनका अध्यक्ष एक ही बार होगा, वो कभी रिपीट नहीं होगा, और वो मैक्सिमम दो साल के लिए होगा, और उसको तीन बार बढ़ाया गया।
अरे ये भी आप सुन लीजिए कि arvind kejriwal ने ही कहा था कि जेल जाना तो भूषण है इस तानाशाह सरकार के खिलाफ जिसने डेमोक्रेसी और संविधान की धज्जियां उड़ा दी है, उसके खिलाफ
और दो हज़ार इक्कीस में आम आदमी पार्टी ने अपने संविधान
रवि Ravi
जेल जाना कोई
में संशोधन करके वो क्लॉज ही
Srivastava जी, आप उत्तेजित हो रहे
अपराध नहीं है,
खत्म कर दिया।
हैं।
ये तो भूषण है, भूषण।
यानी अब केजरीवाल शी
तानाशाह तो वो होता है जो चुनाव
और ये आज
जिनपिंग वगैरह की
लड़के
से तप करके
तरह
ना आया हो।
निकल के आएँगे
ताजिंदगी आम आदमी पार्टी के
भाई जिस मशीनरी
क्योंकि सच उनके साथ
अध्यक्ष हो सकते हैं।
से
है।
कितना कितना नैतिकता, संवैधानिकता की बात करेंगे आप लोग, सारा चेहरा उजागर हो गया।
केजरीवाल जी ने चुनाव जीते थे, उसी मशीनरी से मोदी जी ने चुनाव जीते हैं। अब वो तानाशाह, लेकिन arvind kejriwal जो अपने मंत्रियों को बचा नहीं सकते बल्कि उन्हें बस के नीचे धकेल रहे हैं, वो तानाशाह नहीं है, वो लोकतांत्रिक है।